हेलो फ्रेंड्स पाइफन सीखने की स्रीज में उनी साब का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों यह चैप्टर 15 का लेक्चर 2 हो यहाँ पे हम लेंडा एक्सपेशन के बारे में कुछ और जानेंगे तो सब्सक्राइब अभी तक हमने लेंडा एक्सपेशन में एक प्र करता हूंगे नमर को या ऐसा कर सकते हैं greater greater number को पास करते हैं greater नाम रखते हैं इसका और इसमें दो नमर पास करते हैं ठीक है दो नमर पास करते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे return a greater b ठीक है मतलब यह होगा या तो हम if else लगा दे ऐसे if a greater b if a greater b return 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 a या else return b इसका मतलब यह हुआ कि जब a greater b होगा तो a return हो जागा या b बड़ा होगा तो b return हो जागा अब जड़ा सूचे इतनी बड़ी प्रोग्राम है तो इसको lambda expression से हम जानते हैं कि एक line में कर सकते हैं ठीक है लेकिन उसी का syntax हमें देखना है कि if else जब use होगा तो lambda में कैसी use होगा एक बड़ मैं इस प्रोग्राम को रंकर करका को दिखाता हूं अब है तो यह ओपके आप समझ पार है वां टू में यहां टू रिटन होना चाहिए तो जो है मेरे पास प्रिंट हो कहना चाहिए तो देखें टू गरेटर ठीक है अच्छा आप मैं इसको फ्रेंट कर देता हूं अब लेट से मैं यहां पे कुछ और वरिबल टूल रग दे हंगे जासरा कि का कि स्थे करेंगे कैसे कर व CEO कमेंट करता हूं और कमेंट कर दिल्फे छे मुझे करना की ठीक है तो जब सोची है कि YES आप कैसे कर पाएंगे जैसे मानले जिए आपको करना क्या है किसभरी बरीबल टू डिक लेकषन करना ही होगा तो लेट से मैं इसी नाम क अपको एक्सप्रेशन रिदेना है, ठीक है? तो एक्सप्रेशन कैसे देना क्या होगा? कि आपको लिख देना होगा, a if, a तब रिटर्न होगा a जब a, b से बड़ा होगा else, else आपको क्या मिल जागा? b मिल जागा, ठीक है? तो यह syntax हुआ और I hope कि आप syntax समझ पा रहा हूँ, आप चाहए तो bracket लगा है या नहीं भी लगा है, कोई दिकत नहीं है, ठीक है? आ मैं क्या करता हूँ, simple print और greater जो हमको return करेगा, तो greater और greater मैं क्या pass करूँगा? तो greater मैं पास करूँगा, मैं a, b pass करने के लिए बोल रहा है, देखें, ऊपर a भी गया है, यहाँ पर a और b return करने के लिए, sorry a और b pass करने के लिए, ठीक है, तो मैं पास करूँगा 1, 2, ठीक है, 1, 2, अच्छा, मैं इसको run करता हूँ, और run करने के लिए, देखें, मेरे पास 2 return होके आगा, कि कोई 2 बड़ा है, अच्छा, मैं पहले जासा है, इसको 12 कर देता हूँ, तो अबकि बार मुझे 12 return होके आना चाहिए, ठीक है, तो देखें, मेरे पास 12 return होके आगा, मतलब उतने lines of program को आप चाहें हैं, तो simple, 1-2 line में कर सकते हैं, ठीक है, आप चाहें तो directly print भ को दिखाया भीता, ठीक है, I hope कि आप इतना syntax समझ पा रहे हो, बड़ा ही असा syntax है, आप इसका है, हम कुछ exercises देखेंगे, अगर आपको यह भी lecture पसंद आया, तो please यार इस वीडियो को एक like कर दो, और अभी तक अपने channel subscribe नहीं किया, तो please subscribe कर दो, दूसरे दूसरों को ही बत उनको बताईए कि यहाँ पर python free और हिंदी में आपको आसानी से मिल जागा, thank you